Hello boys and girls, welcome back to my YouTube channel Real Experience by Nikhil अगर आप Australia जाना चाहते हो और आपके मन में कुछ questions है जैसे कि मैं अपने इंडिया से या home country से क्या चीज़े सीख कर जाऊं तांकि वहाँ पर जा कोई मिरको easy job मिल जाए और वहाँ पर काफी सारी opportunity मिल जाए ज़्यादा पैसा कमाने की चाहिए आप boys हो girls हो वो सारे काम कर सकते हो वो कौन कों से काम है दियान से इस वीडियो को देखना है ये आपके लिए वीडियो बहुत helpful हो सकती है यकीन मानिए ये मेरा real experience रहा है तो सबसे बहले मैं बात करूँगा salon business की अगर आपको salon skills हैं जैसे की threading करना आता है facial करना आता है जो भी काफ़े सारे चीज़े होती है जैसे manicure, pedicure का काफ़ी काम है वहाँ पर और जारा, सबसे जारा जो मैंने काम देखा है वो है nail extension का, nail art का मैंने ये real experience तब किया मैं जब एक mall में गया mall Adelaide में था तो उसके अंदर जब enter किया तो आप देखना अगरा Adelaide में रहते हो right side के उपर जब आप enter करोगे, काफ़ी सारे entrance है वहाँ पर लेकिन जब मैंने enter किया तो right side के उपर बहुत सारी दुकान थी एक office बना था, सारा mall खाली पड़ा हुआ था, मतलब कम customer थे लेकिन उस दुकान के उपर कोई भी seat खाली नहीं थी तो मैंने उत्री देर तक देखा एक दो घंटे वहाँ पर घुमा लेकिन उस दुकान के उपर rush कम नहीं हुआ सीधा साधा मैं आपको बता रहा हूँ की salon का काम सबसे ज़्यादा है यह boys भी कर सकते हैं, girls भी कर सकते हैं तो पहला काम, salon का काम आपने सीख के जाना है दूसरी बाद हम करते हैं, खाना बनाने का अगर आपके पास खाना बनाने के skills हैं आप अपने घर के उपर भी लोगों को food परवाइड करवा सकते हूँ जैसे कि टीफन सिस्टम हो गया जैसे जो ladies हैं, जो काम नहीं कर सकती है या बाहर नहीं जाना चाती है वो घर पर बैठ कर जो खाना है, बना सकती है और अपने टीफन सर्विस परवाइड कर सकती है यह boys भी कर सकते हैं और girls भी कर सकते हैं तीसरे काम की तरफ चलते हैं जो काम है टेक्सी का टेक्सी काम इतना ज़्यादा है आउस्ट्रेलिया में आपको मैं बता नहीं सकता अगर आप Uber driver हो तो आप अच्छे कासे पैसे बना सकते हो अगर आप तीसरे वाले की उपर फोकुस करोगे जिसकी मैं बात करना हूँ अगर आप अच्छे ड्राइविंग आती है अगर आप Uber चला लेते हो तो आपको benefit बहुत होने वाला है चोथी बात करते हैं accountancy का अगर आपके पास accountancy की skills हैं तो आपको बहुत benefit हो सकता है क्योंकि इसकी demand सबसे ज़्यादा है अगर आप देखोगे मैंने काफे सारी वीडियो जाल नहीं है जो PR पढ़ रही है वो जारातर accountants की पढ़ रही है लेकिन उसके अंदर cutoff भी बहुत ज़्यादा जा रही है मैं 1,2,3,4 ऐसे category बना रहा हूँ उसका मतलब यह नहीं है कि पहले number के उपर बहुत ज़्यादा डिमांड है यह कुछ चीज़े हैं जिसकी demand सबसे ज़्यादा है पांच मीं डिमांड आती है वो है digital marketing की SEO की digital marketing थोड़ा सा professional पार्ट बन जाता है तो अगर आप IT background से हो कुछ करना चाते हो आप wheel logging स्टार्ट कर सकते हो digital marketing स्टार्ट कर सकते हो अगर आपने digital marketing की coaching लेनी है मैं नीचे description में एक link दिया हुआ है जिसके अंदर आपको बताऊंगा digital marketing के जरीए आप US dollar में कैसे पैसे कमा सकते हो तो गाइस यह सारे business थे प्लीज आप इसके ओपर focus करिए का I hope आपको यह वीडियो पसंद आया हो like share and subscribe my channel और इस वीडियो को जारा से जारा लोगों के साथ share करो जो बच्चे अस्ट्रेलिया के तरफ जाते हैं तांकि वो सीख कर जाए best of luck